हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त Chandrashekhar Shunya to infinity channel में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इंटरेस्टिंग ट्रिक पाने के लिए सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों वीडियो पूरा ज़रूर देखें, जिससे आगे आने वाले राजस्थान के जितने एग्जाम हैं, पटवारी, वनपाल, वनरक्षक, हाईकोर्ट, राजस्थान एसआई, जितने भी जो राजस्थान में जीके आएगी उन सभी में आपको दोस्तों बहुत हेल्प मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। आपको भी पता चल जाएगा देखते ही भाई आपके क्या क्या इंपॉर्टेंट है, क्या क्या काम में आती है और किससे संबंधित मैंने वीडियो बनाए हैं जो आपके एग्जाम में अधिकतर आते ही आते हैं, उन सभी के बारे में बनाई है। तो दोस्तों ऊँटों की उसके बारे में पूछ लेते हैं कि ऊँटों की प्रजाति कौन कौन सी है, उन्हें क्या क्या कहते हैं, और ऊँटों के बारे में कई बार सीधे क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो उनके बारे में हम आज विस्तृत पढ़ेंगे, उसके ट्रिक के माध्यम से उसकी नस्लों के बारे में पढ़ेंगे। तो कल हमने गायों की नस्ल के बारे में बात की थी कि गायों की नस्ल की ट्रिक क्या थी उसके बारे में। तो आज हम पढ़ेंगे दोस्तों, गाय की नस्ल तो थी हरी मेव की, गायों का सारा माल गिरना था। आज हम पढ़ेंगे ऊँट की नस्लें। ऊँट की नस्लें की दोस्तों दो ट्रिक बताई है मैंने, आपको जो पसंद आए दोनों में से चूज़ करके उसे याद कर लेना। तो oot ki pramukh nasle, पहले ऊँट के बारे में जान लेते हैं कि ऊँट के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें जो अधिकतर एग्जाम में पूछी गई है। देखिए, जैसे ऊँट वंश की दृष्टि से, यानी ऊँट वंश की दृष्टि से राजस्थान में कौन सा स्थान है, कई बार पूछ लेते हैं। तो ऊँट राजस्थान में कहाँ है, पहलो स्थान रखा जाए। सुना दोस्तों, राजस्थान में देश को पहलो स्थान जो ऊँट को राजस्थान, ठीक है। यहाँ पर देश के 70% ऊँट पाए जाते हैं। कितने प्रतिशत पाए जाते हैं? 70% ऊँट पाए जाते हैं। और सर्वाधिक ऊँट कहाँ पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक ऊँट पूछे भाई, सर्वाधिक ऊँट तो कहाँ काम में आते हैं ये ज़्यादातर? रेगिस्तान में। तो रेगिस्तान सबसे ज़्यादा कहाँ पड़ता है? जैसलमेर में। तो सबसे ज़्यादा ऊँट जैसलमेर में पाए जाते हैं। और न्यूनतम जो डूंगरों में होता है वहाँ पे ऊँट कम पाए जाते हैं, तो प्रतापगढ़ हो गया, तो वहाँ पे ऊँट सबसे कम पाए जाते हैं ऊँट, ठीक है। और पूछ ले, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि केंद्रीय ऊंट प्रजनन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो कहाँ पे है? जोबीड़ में। और जोबीड़ कहाँ पे है? बीकानेर में। ये भी याद रखने की चीज़ है, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ें याद रखना। और ऊँट के देवता के बारे में पूछ ले कि ऊँट के देवता किसे कहते हैं। कई बार पूछा गया कि पाबूजी को ऊँट का देवता कहते हैं, तो ऊँट के देवता किसे कहते हैं? पाबूजी को कहते हैं ऊँट का देवता। और ऊँट के जो बच्चा होता है ना ऊँट का, तो उसे क्या बोलते हैं? ऊँट के बच्चे को, नवजात बच्चे को क्या बोलते हैं? उसे टोल्डी बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? टोल्डी। तो ये हो गई, इसके बारे में हमने पढ़ी थी। और इसके बारे में कई बार पूछ लेते कि गोरबंद किसका आभूषण है, तो गोरबंद किसका आभूषण है दोस्तों? गोरबंद भी ऊँट का आभूषण है। जैसे तंग, मोरखा, गोरबंद और पिलान, ये सब ऊँट के सजावटी वस्तुएं मान सकते हो या आभूषण मान सकते हो ऊँट के। तो ये हो गई ऊँट के बारे में हमने इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ ली हैं। अब हम पढ़ेंगे oot ki pramukh nasle, उसके बारे में देखते हैं। ऊँट की नस्लें, इसकी ट्रिक है, जैसे ऊँट बिका नाचना गो। ये तो एक ट्रिक हो गई कि अगर ऐसे याद रख सकते हो, ऊँट जैसे ही ऊँट बिका नाचना स्टार्ट हो गए या गो यानी शुरू हो गए। गो से अपन यहाँ मतलब है कि गो स्टार्ट हो गए। तो ऊँट जैसे ऊँट बिका नाचना स्टार्ट या गो, जैसे ऊँट बिका नाचना गो। तो जैसे से जैसलमेरी, जैसलमेरी के बारे में बताऊं, जैसलमेरी ऊँट सवारी व रेतीले क्षेत्र में दौड़ने में आप ये प्रसिद्ध है, ठीक है। ऊँट से याद रखना दोस्तों ये ऊँट की नस्लें हैं। बीका से याद रखना ये बीकानेरी नस्ल, बीकानेरी नस्ल है जो बोझा ढोने के काम में आती है, ठीक है। नाचना, नाचना याद रखना ये सबसे अच्छी नस्ल है ऊँट की, नाचना सबसे अच्छी नस्ल है ऊँट की, ये जैसलमेर पड़ती है। ये तेज़ दौड़ने के लिए विश्व में बहुत प्रसिद्ध है दोस्तों। गो से याद रखना दोस्तों गोमट, कौन से गो से क्या याद रखोगे? गोमट, ये भी ऊँट की, ये सवारी हेतु प्रसिद्ध है, ये भी, ये फलोदी जोधपुर के आसपास है, यहाँ पे पड़ती है। और इसकी दूसरी ट्रिक है दोस्तों गोना को बीज दे, अगर इससे याद रख सकते हो तो इससे याद रख लो कि गोना को बीज दे, तो गो से हो जाएगा गोमट, ना से हो जाएगा नाचना, बी से हो जाएगा बीकानेरी और जे से हो जाएगा जैसलमेरी। इससे याद रख सकते हो तो इससे याद रख लेना, आसान है। दोनों को किसी को भी एक ट्रिक याद करके उससे 10 से 15 बार रिपीट कर लेना दोस्तों, ये ट्रिक आपको आसानी से याद हो जाएगी। और फिर आपको ऊँट के बारे में पूछ लेंगे तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हो। तो दोस्तों हमने कल गाय के बारे में पढ़ा कि हरी मेव की गायों का सारा माल गिनना था, ये आसान सी ट्रिक थी उसकी, उसमें सारी गाय की नस्लों की ट्रिक आ जाएगी, उसके बारे में हमने पढ़ा। ऊँट के बारे में गोना को बीज दे, आसान सी ट्रिक है, या जैसे ऊँट बिका नाचना स्टार्ट या गो, तो आसान हो गई। तो हमने इसके बारे में पढ़ लिया। गाय की कल वाले वीडियो में गाय की थी और आज मैं ऊँट के बारे में बता चुका हूँ। तो दोस्तों अब मैं बताऊंगा आपको भैंस, भेड़, बकरी इनकी नस्लों के बारे में। तो दोस्तों पहले वाले वीडियो भी पूरा ज़रूर देख लें, उसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें दोस्तों। धन्यवाद आप सभी का।